हेलो दोस्तो मैं रितुतोमर स्वागत करती हूँ आपका आपकी इस अपनी यूट्यूब चैनल और टाइम क्लासिस सारणपूर पर दोस्तों उम्मीद है कि आप अपने घर पर स्वस्थ होंगे और अपनी तयारी अच्छे से कर रहे होंगे तो चलो दोस्तों आज उसी तयार लेंदी हो जाती खीक है तो इसलिए जो छूट गया है वही आज हम कंप्लीट करेंगे तो वर्ण मालम कल हमने क्या क्या पढ़ा था दोस्तों तो कल हमने वर्ण देखे थे कि वर्ण किसे कहते हैं वर्ण के भेद कितने होते हैं तो बस यही सब कल हमने पढ़ा था तो आज क्या देखते हैं आज भी वर्ण ही देखेंगी तो चलो श्टार्ट करते हैं तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पढ़नाएं हैं तो प्लीज ओल्टाइम क्लासे सारनपूर चैनल को सबस्क्राइब करें और वीडियो अगर आपको हेल्टफुल रहती है मतलब आपको अच्छी लगती है पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए तो चलो, श्टार्ट करते हैं दोस्तों तो कल तक हमने क्या देखा था? कल तक हमने आपको वेंजनों का वर्गी करन और उच्चारन स्थान बताया था कि जो वेंजन होते हैं, आपके उनका उच्चारन स्थान क्या होता है और कैसे कैसे वेंजन होते हैं तो चलो, आज देखते हैं तो आपको अनुश्वार और अनुश्वार किसे कहते हैं और अनुश्वार किसे कहते हैं सबसे पहले बात करते हैं किसकी अनुशवार की, किसकी दोस्तों अनुशवार की, अनुशवार, तो अनुशवार क्या है आपके, अनुशवार और अरुनाशिक दोनों में अंतर होता है, ठीक है दोस्तों, तो अनुशवार किसे कहते हैं, अनुशवार वो होते हैं, जिन सब् उच्चारण में नाक से अधिक सांस निकलती है, मुह से कम निकलती है, तो वो होते हैं आपके अनुस्वार, और अनुनाशिक क्या होते हैं, अनुनाशिक में ऐसे होते हैं, कि नाक से कम सांस निकलती है, और मुह से ज़्यादा सांस निकलती है, तो अनुस्वार क्या है, कि अ नाक से किस से नाक से अधिक नाक से अधिक सांस निकलती है और इनका उचरण भी करेंगे हम ठीक है उचरण के आधार पर ही बताएंगे नाक से अधिक सांस निकलती है और नाक से ज़्यादा सांस निकलती है और मुख से कम निकलती है चलो बोल के देख लेते हैं जैसे जैसे आप बोल देते हैं अंग अंग देखते हैं कि नाक से ज़्यादा हवा निकली है और मुख तो हमारा बंद हो ज़्यादा है जब अंग बोलती है अंग तो जीव देखें जीव तो पर टच ज़्याती है तो हवा ज़्यादा कहां से निकलती है सांस सोरी नाक से ठीक है अंग अंस अंक अंक अंश अंक तो यह कैसे है आपके अनुस्वार ठीक है और दूसरी बात कि अनुस्वार की पैचान कैसे होती है तो दूसरी बात क्या है आपकी दूसरा पॉइंट क्या है आपका कि अनुश्वार की धवनी अनुस्वार की कि धवनी परकट में धवने को दिखाने के लिए के लिए अनुश्वार की धवने को दिखाने के लिए वर्ण पर बिंदू लगा जाता है जैसे अंक अंस पर लगा हुआ है ना वैसे यह वर्ड पर बिंदू लगाया जाता है लगाया जाता है लगाया जाता है क्योंकि यह है यह को वेंजन धवनी है कैसी है वेंजन धवनी है ना कि सवर धवनी जो अनुनाशिक होते है वो सवर होते हैं तो यह क्या है एक क्योंकि यह है एक क्योंकि यह है एक यह है एक वेंजन धवनी है क्योंकि यह एक वेंजन धवनी है ठीक है दोस्तों तो अनुश्वार क्या है कि अनुश्वार जब हम बोलते हैं तो बस नाक से ज़्यादा हवा निकलेगी बाहर और मुख से कम निकलती है जैसे अंग मुक्तबंध हो गया जीव उपर टच होकर की और नाक से ही अधिक सास निकल गई ठीक है और दूसरी बात क्या है कि अनुश्वार की जो धवनी है उन्हें हम दिखाने के लिए क्या करते हैं कि वर्ण के उपर ही एक बिंदी लगा जैसे पोल देते हैं अंकी बिंदी ठीक है त और एक और बात जो आपके तत्समसब्द होते हैं उन सभी में अनुश्वार लगता है नाकि अनुश्वार फिक है ये भी पहचाना आपको अच्छे से याद हो जाएगा क्योंकि कहीं मैं अच्छे तत्सम और टध्भव जो है आप पहचान ने पाते तो तत्सम में क्या हो सोर पर आपको याद रखना है तो क्या है थर्ड कि तत्सम सब्दों में क्या तत्सम सब्दों में अनुशवार लगता है अनुशवार ना कि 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 अनुशवार और कैसे लगता है जैसे? कुछ ततसम सब्दी लिख लेते हैं या पे जैसे अंगुष्ठ क्या हो गए आppy का? अंगुष्ठ hepss क्या है आपका ततसम सब्द है? दंत दंत और अंत्र तो ये क्या है आपके ततसम सब्द और आपने देखा कि तत्सम सब्दों के उपर क्या लगता है तत्सम सब्द में ही अनुस्वार लगता है ठीक है तो चर दोस्तों अब देख लेते हैं अनुनाशिक क्योंकि इन दोनों में डिफ्रेंस होता है अब क्या देखेंगे अनुनाशिक क्या अनुनाशिक किसे कहते हैं बस उसका पोजिट जब हम अनुनाशिक को दिखाते हैं उचारण करते हैं तो बस नाक से अब कमसास निकलेगी और मुझ जादा खुलेगा तो जैसे तो पहले लिख लेते हैं कि अनुनाशिक के उचारण में नाक से बहुत कम सास निकलती है और अब मुख से जादा निकलेगी मुख से मुख से अधिक वायू निकलती है स्वास लिखो या वायू एक ही बात है निकलती है और कैसे एक्जामपल देख लेते हैं कि क्या बताए मैंने अनुनाशिक के उचारण में नाक से बहुत कम यानि कि ना के बराबर ही आपकी हवा निकलेगी और मुझ से ज़दे निकलेगी और कैसे जैसे जैसे एक्जामपल है आपका जैसे एक्जाम्पल है आपका जैसे एक्जाम्पल लिख लेते हैं आत क्या आत गाव आप देख रहे हैं कि मूँ तो बंद है ना तो मूँ से तो हवा नहीं निकल रहे हैं ना के बराबर ही निकल रही है अगर निकल भी रही है ठीक है चिडिया तो जदा सास कहा से निकल रही है नाक से तो बस इतना आपको याद रखना है कि अगर नाक से कम सास निकलती है कम सास निकलती है तो अनुनाशिक और अगर जदा सास निकलती है नाक से तो अनुस्वार जैसे नाक, सोरी, आत, गाउ, चिडिया आत गाव चिडिया तो यह जब आपने बोल दिये ठीक है आत आपने देखा मूँ खुल गया पुरा आत गाव चिडिया आप तो बंध है अब मूँ ज़्याद खुल गावाय है तो मूँ से अधिखावा निकल रही है तो यह क्या है आपके अनुनाशिक है तो और क्या बाते हैं अनुनाशिक की तो दोस्तों अनुनाशिक समझ में आ गया कि कि वि states कहते हैं कि जब अनुनाशिक का चर्ण करते हैं तो किया होता है नाक से कम सास नेकलती है और मुख से अधिक जैसे आत मुख से ज़्यादे निकल रही न मुख खुल रहा है और नाक तो लगभग बंद ही हो गई है तो इसलिए नाक से कम निकल लिए तो अनुनाशिक और अनुस्वार में बस यही डिफ्रेंस है कि अनुस्वार में नाक से ज़्यादा सास निकलती है मु अधे खुल जाता है ठीक है मूँ से ज़्यादा आती है बाहर ठीक है तो अनुनाशिक सवरों पर दूसरी बात पहचान क्या है कि अनुनाशिक सवरों पर अनुनाशिक सबर उपर चंदर बिंदू लगा होता है क्या होता है चंदर बिंदू और महाँ क्या होता है महाँ पर क्या लगता है महाँ चंदर बिंदू नहीं अंक वाला बिंदू लगता है जिसे अनुश्वार कहते हैं ठीक है अयोग वहाँ भी उसे ही कह देते है चंदर बिंदू लगता है जैसे उपर जो सब्द लिखे हुए है आत, गाउं, चीडिया तो इन सब में क्या लगाओ है अनुनाशिक अब अनुनाशिक की भी एक खास बात है आपने जो पीछे देखा आपने मैंने जब मैंने आपको अनुस्वार बता है तो अनुस्वार में क्या था? तदसम सब्दों में थे और तदभव सब्द क्या है? तदभव सब्द अनुनाशिक है तो तदभव तदभव रूपों में में चंदर बिंदू लगता है क्या लगता है? चंदर बिंदू लगता है आपने जितने भी तद्भव सवद पड़े होंगे उनमें क्या है चंद्रबिंदू लगता है और कैसे लगता है जैसे कैसे लगता है जैसे अंगोठा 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 में क्या है आपका चंद्रीबिंदू लगा है दात आत जिनसब्दों में क्या होत्या है आपka क्या लाज फिर दुबारऊ है रिपीट कर दिएं राफसे और तत्सम सब्द किसा क्यातते हैं ठीक है दोस्तों आथ हो गया आख हो गया आपका आख अंगना और देख भी रहे हैं जब आप बोल रहे हैं अंगना आख आथ दात अंगुठा तो मूख से ज़्याद हवाब आ रही है और नाक से कम आ और दोस्तों एक में बात यह भी थी कि मष्ट्ट बात त्या थी कि अयोगवा यानिक अनुस्वार थे ना के अनुश्वार उन्हें अयोग वहां का जाता है कि कि विशर्ग और prof replacing मूंद ऊट आयोगवा है कहते हैं यहीं कहा जाता है यह बात जरूर याद रखनी है ठीक है यह है इंपोर्टेंट बात ठीक है दोस्तों तो पता लग गया अब बात करते हैं नीरनु नाशिक की तो नीरनु नाशिक किसे कहते हैं नीरनु नाशिक नीरनु नाशिक क्या है तो यह क्या है केवल मू से बोले जाने वाले अनुनाशिक और अनुश्वार में फर्क होते हैं अब देख रहे हैं आप निरनुनाशिक तो क्या है केवल मू से बोले जाने वाले शैशवर वर्णों को क्या कहते हैं आप निरनुनाशिक कहते हैं और निरनुनाशिक कैसे हैं जैसे अपना आप इधर उधर उधर घर तो यह क्या है आपके निरनुनाशिक जो सरिफ मुख से बोले जाते हैं ठीक हैं ना तो नाक से शास निकलेगी और ना ही अपनाशिक को क्या अपना आप इधर उधर तो यह क्या है आपके निरनुनाशिक अब विशर्ग किसे कहते हैं यह वेंजन है और इसको चरण किसकी तरह होता है कि जैसे दुख बोलते हैं ना आप प्रात हैं तो है की तरह ही इसका वो होता है उच्चारण तो यह क्या है यह है वेंजन है क्या है वेंजन है अब वर्ण माला पढ़ रहे हैं तो इसलिए आपको हर तरह के सब्दों का पता होना चाहिए ठीक है यह है वेंजन है और इसका उच्चारण और इसका उच्चारण उच्चारण इसका उच्चारण है कि तरह होता है किसकी तरह होता है और दूसरी बात दोस्तों कि संस्क्राइब भासा में तो हम यूज करते हैं लेकिन हिंदी भासा में थोड़ा कम ही यूज होता है लेकिन कुछ जो तत्सम सब्ध है उनमें इनका आज भी यूज होता है तो चलो ये बाद भी मैं लिख देती हूँ क्या है दूसरी बात की संस्कृत भासा में संस्कृत भासा में तो व्यावारिकता दिखती है विदमान है लेकिन हिंदी में तो कम है अब हाओ ठीक है लेकिन हिंदी में यानि कि हिंदी भाषा में हिंदी भाषा में इसका भाव होता जा रहा है इसका अब हाओ यानि कम होता जा रहा है हिंदी भाषा में किया है कम यूज होता है लेकिन संस्क्रथ में होता है और बात किया है कि किंतु तचसम सब्दों में होता है किस का किνतु तचसम सब्दों में कि इस पंदश में आज बिफियोग होता है आज भी उप्योग होता है जैसे एक्जाम्पल देख लो एक्जाम्पल देख लो सवत है अत है ठीक है और एक है क्या देख तो ये क्या है आपके विशर्ग वाले वेंजन ठीक है तो क्या बताया दोस्तों मैंने आज अनुश्वार बताया तो अनुश्वार में बता दिया कि नाक से सास ज्यादा निकलेगी मुख जहा है आपका मुख मुख से कम धवने निकलेगी सोरी कम सास निकलेगी जैसे अंग अंक अश अंस इसमें क्या है आप देख रहे हैं कि नाक से ज्यादा सास निकल रही है मुख तो लगवग बंसाई है ठीक है बंद हो जाता है जब बोलते हैं अनुश्वार जो है और अनुश्वार जो है वो तत्सम सब्दों में लगता है जैसे बता देता मैंने और अनुश्वार जो वि अनुश्वार या विशर्ग आ जाए तो आप एकदम से पहचान लेना कि क्या होगा आपका तत्सम सब्द होगा लेकिन अगर चंद्री बिंदो लगा होते हैं तो कौन से आपका तत्भव सब्द है ठीक है दोस्तो आज आपने अनुश्वार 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 विशर्ग देख लिए अब क्या देखते हैं अब दोबार से फिर मैं आपको सब्द्धवनियों का परचे करा देती हूं दोबार से फिर देख लेते हैं क्या सब्द्धवनियों का किसका सब्द्धवनियों का तो क्या देखेंगे सवर धवनियों का सवर धवनिया सवर धवनिया ठीक है आपको पता है कि सवर धवनिया जो है जीब के हिपाट यूज होते है सवर धवनियों के बोलने में किसके जीब के भाग जीब के भाग कौन कौन से यूज होते है तो सबसे पहला जीव के तीन पार्ट अगर भाग, दूसरा मध्य भाग, और तीसरा कौन सा आपका पसच भाग, और कौन-कौन से वर्ण यूज करते हैं, जब बोलते हैं, तो कौन-कौन से वर्ण बोल ले जाते हैं, तो कहने बाद अगर भाग से कौन से बोल ले जाएंगे, ये कौन से अगर भाग से निकलेगे अ जो सब्ध है वो आपका अवर्ण मद्यभाग से निकलेगा और अब जो बाग की सारे सुवर्बचे है उ अउ ओ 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 आ ये कौन से ये हमारी जीब के पसच भाग से निकलेगे तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि कभी-कभी एक्जाम में ये भी देख जाते है कि ये वर्ण को बोलते समय जीब का कौन सा भाग यूज होता है ठीक है या फिर पसच भाग कौन से वर्ण को बोलने में यूज होता है ये भी आ जाता है कभी-कभी तो अब देख लेते हैं दोस्तों मुखो की आकर्ती किसकी मुख्ँ आकर्ती के अधारपद और जीव के भाग जो है कौन-कौन से बолетते हैं ना मुख की बया करती हो तो जब आप सब्दों को बोलते है या निकर सवर को बोलते हैं तो मुख की बया करती आप बदलती है गैं तो वही देख लेते हैं मुख मुखा करती के आधार पर ठीक है अब है जीव के आधार पर कितने भाग बताएं मैंने तीन भाग अगर मद्य पसच भाग पसच यह आपके भाग है ठीक है अगर मद्य और पसच और अब है संख्या यानि यह कितने कितने सवर है जो बोलने जाएंगे तो देख लेते हैं दोस्तों अगर भाग सबसे पहले आते हैं कि समवर्थ वर्थ समवर्थ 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 ठीक है तो समवर्थ सवर्थ अगर मैं पता है आपको यह बोलना जाता है इ और इ ठीक है और मद्या पह कौन सा बोलना जाता है उ अव संवर्थ संवर्थ ठीक है तो कहने की बात यहाए कि समवर्थ सवर अगर पूछ ले जाए तो उनकी संवर्थ बता हो तो पहले तो पूछ लेते हैं कि समवर्त सवर बताई यह कौन-कौन से है लिप लिव और का दोस्तों ए, उ, अउ तो यह क्या है आपके समवर्त सवर है, ठीक है दोस्तों अब दूसरी बात आज़ती है तो दूसरे कौन सेарт समवर्त कौन से अर्द ये उपर वाला गलत लिखा गया ठीक है समवर्थ और ये कौन सा है आपका समवर्थ सवर तो नीचे कौन सा है अर्द समवर्थ सवर तो ये कौन कौन से होते है एक कौन से ए और ओ तो दो ही होते है आपके ठीक है दोस्तों ये कितने होते है दो अब आएगी अर्द वीवर्थ की किसकी वीवर्थ और ये भी बताऊंगे मैं कि समवर्थ कैसे है और वीवर्थ कैसे है ये होते हैं बोलने के आधार पर और भी मैं आपको बताऊंगे ये ये कितने हुए ये आपके चार हो गए अब वीवरत सवर भी ले दिते हैं कौन सा? वीवरत सवर वीवरत सवर कौन-कौन से है सिर्फ एक ही है संख्या कितने है अब है सवर की संख्या सवर की संख्या इसकी सवर की संख्या आपको पहले ही बता दे है अगर सवर कितने होते है चार इ ये बड़े वाली इ है ठीक है बड़े वाली इ ए आई चार हो गए और मद्यभाग के कितने है एक सिर्फ श Сп deixa की कितने है व्रत मुकह कैसे कैते है व्रत मुखे कैसे कैसे कैते है समवरत १ और एर्ध विवर्थ और विवरत सवर्थ ये मैंने आपको बता दिया अब देख लेते हैं दोस्तो हुट की आधार पर हुट की आकर्ती की आधार पर भी दो परकार के होते हैं सवर आपके अगर मुख के आधार पर देखो गया आप तो मुख के आधार पर होते हैं आपके पांच परकार जो मैंने बता दिया कि मुखा कर्ती की ऀञार पर कितने परकार के सवर है पांच परकार के कौन युठ क्या है अब देख लेते हैं होट क्या करती के आधार पर किसके आधार पर ओस्था करती के आधार पर के आधार पर मतलब की होट क्या करती के आधार पर यह तो मुं क्या करती के आधार पर बताएं मैंने और अब कौन से है होट क्या करती के आधार पर कितने प्रकार के होते हैं आपके दो कौन से एक होते हैं वरत्मुखी और दूसरे होते हैं आवरत्मुखी आवरत मुखी आवरत मुखी तो वरत मुखी वो होते हैं जिने बोलने में आपका जो होट है बिल्कुल गोल हो जाते हैं वरत का मतला भी गोल होता है और आवरत मुखी कौन से है जिने बोलने पर बस आपका मुख पुरा गोल नहीं होगा, कम होगा आधा होगा ठीड़ा तो वरत मुलू कोन कोन से है जैसे बोल के देख लो ऊबिंगर करते हैं तो आपके जो होट है वह बिल्कुल बोलेंगे ए ए ए ए ए ए ए ए तो यह कैसे आवरत्मुखी क्योंकि आपने देखा अब होट गोल नहीं हो रहे है अब होटो क्या करती कैसी है अब चेंज हो गई तो यह कैसे है आवरत्मुखी ठीक है तो अब है अब आब होटो की देख लिए आपने रत्मुखी वो सवर है जिरें बोलने पर आपकी होट क्या करती क्या है तो Hai ले मात्र 이유 हेल तो आपने पढ़ी है हाल तक आप देखेंगे क्या हम मात्राइब के परिभाशा क्या है क्या है कि जब सवरों का प्रयोगं Master के साथ मिला के 5 कлам का सब बदल जाता है इसका सबर आप एंस्जम का सब्दल जाता तो उन्हें क्या कहें उन्हें मातरा कहते हैं तो मातर किसे कहते हैं जब आपको वनजन बोलकर किसी मातरा के साथ मिला करके उसका सवरू बदल दे वही आपकी मातरा है तो जब सवरों का जब शवरों का परियोग जब सवरों का परियोग वेंजनों के साथ मिलकर वेंजनो के साथ मिलकर किया जाता है किसका सवर का परियोग किया जाता है तब वेंजनो का सवरूब बदल जाता है तब उनका सवरूब किसका वेंजनो का सवरूब बदल जाता है बदल जाता है तो उन्हें क्या कहते है उन्हें ही मात्रा कहते हैं उन्हें क्या कहते हैं उन्हें आप मात्रा बोलते हैं मात्रा मात्रा कहते है और सवरों की मात्राई कितनी होती है कितनी मात्राई होती है सवर की तो हिंदी सवरों की मात्राई कितनी होती है आपकी जारा ठीक है सवर की मात्राई कौन-कौन सी होत्ती है पहली बात तो A A E बड़ी E U छटा U बड़ा U जुरी A I O O तो ये कितनी मात्राई हो गई आपकी सवर कितने होए 11 11 तो इन 11 सवरों की मात्रा कौन-कौन सी है चलो दोस्तो मात्रा भी इनके नीचे लिए थे आपकी कोई मात्रा ने होती है वर्ण में जोड कर बोलते है ठीक है जैसे का के साथ लगा देते हैं अगर का हलंत वाला है तो समझो का है आधा है लेकिन उसके साथ जब आ जोड देते है तो वो हलंत हट जाते है तो आ की मात्रा नहीं होती आ को तो ऐसे ही बोल देते है ठीक है आ की मात्रा होती है जो किसी वर्ण के आगे लगती है और बड़ी ए की मात्रा होती है वो जो किसी वर्ण के पीछे लगती है ठीक है छोटे उ की मात्रा कैसी होती है छोटे उ की मात्रा ऐसी होती है और बड़े उ की मात्रा जैसे आप इधर वाली जैसे की की पीछे वाला इस से बस वही लग जाता है नीचे, ठीक है, और री की ऑई की डबल वाली, ग्लप है क्या है आपकी ये क्या है ? जे, एक क्या कि यह अंक वर्ण को यह क्या है और कि मातरा कैसी है उक इस कि मातर चलो इन से बनने वाले वर्ण भी देख लो कैसे तो कुछ नहीं क्यासे यह कंम यह कैसे बना हुआ ऐसे मिलकर बना है सिंपल लिख देते हैं आखी मातरा क्या है काम है ठीक है ये इधर वाली ठीक है ऐसे लगा देते हैं और इस पर ये कैसे लगेगी ये इधर लग जाएगी की ये ऐसे लग जाएगी कू और ये ऐसे इधर वाली लग जाएगी ये ऐसे लगेगी नीचे करकर और ये कैसे लगेगी कैपर और ये कई ये को बन जाएगा ऐसे और ये क्या बन जाएगा कउ ठीक है तो ये इनके मातराई भी बता दी तो अब देखेंगे आप अब आपने सारे सवर पढ़ लिए ठीक है सवर के परकार कैसे कैसे है ठीक है अगर भाग में कौन से सवर होते हैं मध्या में कौन से होते हैं पसच वाले कौन से होते हैं होटो के आखरती के आधार पर भी बता दिया और आपको मुख के आखरती के आधार पर भी मैंने सवर बता दिये हैं तो अब बात चलती है क किस की वयंजन की अब पढ़ेंगे वयंजन अब किसका वयंजन का वर्गी करन तो यह भी दो तरह से उत्ता है किस तरह से एक अस्थान के अधार पर करते हैं और दूसरा करते हैं किसके परियतन के आधार पर तो पहला किस के आधार पर अस्थान के आधार पर और दूसरा किस पर करेंगे हम तो परियतन के आधार पर किस के परियतन के आधार पर परियतन के आधार पर परियतन के आधार पर ठीक है तो अस्थान के आधार पर चलो देख लेते हैं तो अब बात करते किसकी अस्थान के आधारपन यह टेबिल आप मुझे बनानी पड़ेगी चलो परे में लेक देती हुए का वर्ग चा वर्ग टा वर्ग कौन सा क च ट त और पा यह पांच के पांच वर्ग ठीक है इन पांच वर्ग के वर्ग ठीक है उनका उच्णान स्थान कैसा है और उन वर्गों का नाम क्या क्या है वो हम पढ़ेंगे ठीक है तो चलो देख लेते हैं दोस्तों सबसे पहले क्या लिखेंगे हम वर्ग ठीक है किस वर्ग के हैं फिर देखते हैं उनका उच्णान स्थान क् प्र देखते है उनका क्या वर्ण नाम एब तो शबसे पहले करते हैं कि इसकी कौन से वेचिन आते है पर्ण यह को पर कोण कुन से होते हैं ठीक है उनका उनका चमठान स्थान क्या होता है में कंट से बोल दे जाती है का खः आप देखाए कहां से निकल रहा है कंटि यानिके गले से गले से इनको चराइन स्थान क्या है गले से कवर्ग कावर्ग और कासे कंटिया यह तो आपकी याद रहेगा कंठिय क्या वर्ण है इन वर्णों का नाम क्या है कंठिय ठीक है अब बात करते हैं किसकी चावर्ग की किसकी अब बात करते हैं आपकी चावर्ग की चावर्ग तो चावर्ग में कौन-कौन से है वही चावाले सभी ठीक है उच्छरन स्थान क्या है इनके इनका उच्छरन पिछला थीक है तो अस्थान पतल लग गया कि तालू के पिछले भाग से आवाज निंगते है छा जा यह जा ठीक है तो वन कौन से है यह है तालभी वन कौन से तालभी यह मैंने कल भी बताय था आपको आप अब बात करते हैं टावर्ग की टावर्ग जो है इनका उच्छान स्थान क्या है तो इनका उच्छान स्थान है आपका मूर्धा कौन सा मूर्धा और तो मूर्धा किसे कहते हैं कि मूँ का जो पिछला भाग है पिछला जो भाग हुआ और उसका जो मूँ के अंदर की छत का ज जो रहे हैं वो आपका मुर्धां ठाउ ठीक है तो मुर्धन्य लीआ कि इन वर्णों का नाम क्या है मुर्धन्य ठावर कौनसे मुर्धन्य और दोसरी बात दोस्तों पयाइद तो यह चारे के साथि आपके जो अनतष्थ है कौनसे अंतस्थ भी अंतस्थ अंतस्थ ठीक है अंतस्थ और अंतस्थ और उश्मे कौनसे उश्म वर्ण यह क्या है आपके यह क्या है अपके कौनसे तालव्य है ठीक है दोस्तों कि हुड़ाकर viruses पास और उश्म का भी का पूद में शजा वाल श्राव तो यह क्या है आपका मुरधनवल्ण अब बात करते हैं दोस्तों किसकी तावर्ण से को तावर्ग तावर्ग तो तावर्ग कौन-कौन से है ताथा दाधाना तो तावर्ग आप देख जीव कहां टच हो रहें आपके दाथ से ठीक है कहां से दाथ से तो दाथ उपरी वाला ठीक है उपरी दाथ के लिकट से तो यह कौन से है दंतव्य दंतव्य बोल दिये या फिर दंत्य बोल दिये एक ही बात है ठीक है दोस्तो तो दोस्तो तावर्ग होगे अब हुआ आपका पावर्ग कौन सा वर्ग पावर्ग तो पावर्ग कौन-कौन से वर्ण होते है पापाबाभामा आप देख रहें कि अब दोनों होट टच हो रहें आपस में पापाबाभामा ठीक है तो यह कैसे है यह क्या बचा आपका और छूट गए आपके अब है कौन कौन से ना कौन से न श ज र उर्ड तो ये कैसे है तो ये है आपके क्यों से ना स्जे रर्ड तो ये कैसे आपके वर्तष Gel तो ये कौन से वर्तष गहें तो कौन से वर्तष ये श धी कहा dif बचाए आपका वा और फा कौन सा वा और फा तो ये आपकी कौन से ये दनतोश्ठी है क्योंकि इन्हें बोलने में आपके होट और दान दोनों यूज हो रहे हैं ठीक है कि दान तो और आपके निचला निचला होट ठीक है नीचे वाला होट जो है नीचे वाला होट उपर वाले दांतों से टच होता है उपरी दांत ठीक है तो वा और फा तो ये कैसे वे मिलकर बन गए ठीक है दांत और होट से तो दंतोष्ठे बन गए नाम से ही पता चल रहा है दंतोष्ठे बस उच्चारण करके देखना है और ब सब्सक्राइब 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 अब देख लेते हैं क्योंकि वेंजन के परकार बताया था तो अब देखते हैं परियतन के आधार पर तो यह तो थे आपके किसके आधार पर अस्थान के अधार पर यानिको आधार उनका 4 अस्थान की क्या हैTYou अब देखें गे परियतन के आधार पर कि सक्के आधार आधार तो परेतन के अधार पर कितने परकार के बताए थे मैंने छे परकार के ठीक है तो परेतन के अधार पर कितने हैं दोस्तों आपके छे परकार के छे परकार के तो पहले असपर्सी वेंजन कौन से असपर्सी वेंजन ठीक है दूसरे कौन से आपके संघर्षी वेंजन कौन से संघर्षी संघर्षी वेंजन ठीक है दोस्तो तीसरे है आपका असपर्सी संघर्षी कौन सा असपर्सी संघर्षी क्योंकि एक्जाम में आता है कि निमन में से संगर सीवर्ण छाटिए या फिर बताईए ऐसे आता है ना और फिर आप महाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि आप पढ़ी हुए तो होते नहीं हो अच्छे से तो आज आप अच्छे से सीख सकेंगे अंतरश्थ ठीक है और सिक्स है आपका अयोगवा है ठीक है दोस्तों तो यहां जो आपके अंतरश्थ होते हैं दोस्तों तो यह भी तीन परकार के होते हैं कितने परकार के तीन परकार के कौन-कौन से तो एक होता है अर्दसवर अर्दसवर एक होता है आपका लुंठित लुंठित और एक होत है आपका पार्षिविक वह को कि आपको दोस्तों और दूसरी बात दोस्तों अर्दशवर कों कोन से आपके यह और वह प्रीक आप बोलते हैं तो कंपंसा आपको लगता है ठीक में और पार्शिविक है परकार परेजन के परकार के शे परकार के चोन कॉनरत कि वह शेव. आज परकार परीथमगिंगेश में चोन था छोके शॉपन आंधार के, तो सवर्तंत्रियों में उत्पन कमपन के आधार पर, अब क्या देखेंगा आप, सवर्तंत्रियों में उत्पन कमपन के आधार पर, किसके? कमपन के आधार पर ठीक है इसके आधार पर कितने परकार के होते हैं आपके वे इंजन दो परकार के कितने परकार के वे इंजन होते हैं इसके आधार पर दो परकार के थीक है तो सवर्त अंत्रिमत्पन कमपन के अधर्बर कीतने पर्कार के होते हैं दो पर्कार की एक अघोश नगोस और दूसरा होता है आपका साघोश सघोष ठीक है एक अघोष और दूसरा सघोष तो अघोष किसे कहते हैं दोस्तों तो अघोष किसे कहते हैं कि इन धवनियों के उच्चारण में कमपन नहीं होता ठीक है इन धवनियों के इन धवनियों के उच्चारण में यालिकि जब हम इन वर्णों को बोलते हैं वेंजनो को आपके जो सवर्टंत्रियों में कंपन नहीं होता के उस्चारण मेंay सवर्ठंत्रियों में में कंपन नहीं होता है तो यह कौन-कंपन से होते हैं दोस्तो परत्यक्वर्ग के पर्थम और्दित्य वर्ढ़ कौन से पर्थम और दिवित्य वर्ढ़ को यह और दूसरी बात तथा और भी होते हैं आपके तथा फ, श, स, स, ठीक है ये क्या है आपके अघूश है आप इन्हें बोल कर देखिए का बोल दिया आपने खा बोल दिया चा छ, टै ठै तै ठै, पै, फै आपने बोल दिया कंपन हुआ नहीं हुआ ना कंपन तो इसमें सवरतंत्रों में क्या होता है कंपन नहीं होता अब बात करते हैं सगोश की तो सगोश कैसे हैं दोस्तों इन धवनियों के उच्चारण में सवरतंत्रों में कंपन होता है कैसे देख लेते हैं ये सब ही आप उच्चारण के अधार पेन के बोल कर देखेंगे तब ही आपको इन में डिफ्रेंस पता चलेगा ठीक है तो इन धवनियों के उच्चारणों में इन धवनियों के उच्चारण में उच्चारण में सवर्तंत्रियों में हो सवार्तंत्रियों में पंपन होता है कैसे होता है बोल कर देख लेते हैं भी जएसे जैसे आप उच्छाரण करें के वैसे वैसे ही आप का वृषन को अच्छे से समझ पाएंगे कौन-कौन से होते हैं कि परतीयक वर्ग के पर्थम और दिवित्य वर्ग अगोश में आएंगे और पर्थेग वर्ग के तीसरी चतूर्थ और पंचम वर्ण किसमें आएंगे सघोश में आएंगे तो पर्थेग वर्ग के तरित्य चतूर्थ और पंचम और पंचम पंचमवर्ड ठीक है तो ये क्या है आपके सगोश है ठीक है और और भी है ये वाला ड़ ध ज़ यारा लव यारा लव और ह ठीक है और सभी सवर जितने भी सवर है आपके सभी सवर क्या है आपके सगोश है तो सवर तंत्रियों में उत्वन कमपन क्या अधार पर कितने परकार के होते हैं दो शगोश और आगोश आप एक्जाम में देखते हैं कि निवन में से अगोश बताईए निवन में से शगोश बताईए तो फिर वहां आप आप कन्फ्यूज हो जाते हैं तो इसलिए आज मैंने बहुत डिटेल से आपको बताया है ताकि आप कन्फ्यूज नहों पाए ठीक है तो चलो अब एक टेबिल भी बना कर देख लेते हैं अब देख लेते हैं टेबिल के आधार पर कोन कोन से इधर देखेंगे हम अघोश वयंजन कोन से अघोश वयंजन अघोश वयंजन और इस तरह लिख देखेंगे हम कौन सा सघोश वयंजन सघोश सघोश वयंजन कोन कोन से होते हैं दोस्तों अब यह लिख लेते हैं तो पर्थम और दिवित्यवर्ण वही मैंने बताया था आपको पर्थम और दिवित्यवर्ण पर्थम और दिवित्यवर्ण वर्ण चिक है इसमें कौन सा होगा आपका तृत्तिय चतूर्थ और पंचम पंचम वर्ग ठीक है तो पर्तम कवर्ग ख का ख अगोश क्योंकि कमपन नहीं हो रहा है और वही गः गः जब आप बोलते हैं तो क्या हो रहा है अब सवर्तंत्र में कमपन हो रहा है अब ले लेते हैं आपका चै आराम से बोल दिया और वही जब जब आप देखरें कमपन हो रहा है ये और ये वाला जब ठीक है लुकता वाला अब ठै ठै आराम से बोल दिया अब क्या बोलेगे ड़ धा अड़ और ये वाला डा और ये वाला धा भी ठीक है ये क्या है आपके सघोश वेंजल तो कहने की बात है कि पर्थम और द्वित्ति वर्ग जो है आपका वो है आपका कौन सा यानि कि पर्थम वर्ग के जो है और द्वित्ति वर्ग के है वो तो है आपके आघोश फिर है आपके तृत्य चतृत और पंचा साघोष ठीक है पर्थमवर्ण और दृत्यवर्ण अब बात करते हैं त, ठ, आराम से बोल दियां लेकिन जबाब बोलते हैं द, ध, न, ठीक है अब कमपन हो रहा है प, फ, आराम से बोल दियां लेकिन ब, भ, म, अब देख लिए आपने, अब कमपन हो रहा है यानि के सगोष, जिसमें कमपन होगा वो सगोष और जिसमें नहीं होगा अगोष और दूसरी बात ठीक है, अब आपके बड़ा वाला शेय और तीनों से जो है, शटकोन वाला और छोटे वाला ये क्या है आपके अगोष वही य, र, ल, र, ल, व, और ह, ये कैसे आपके सगोष ठीक है दोस्तों, ये टेविल से भी आपने सीख लिया तो अब देखते हैं प्राण यानि सवास की मात्रा की आधार पर आधार पर तो वाईयू की मातरा के आधार पर कितने सब्द बताएं कितने परकार के होते हैं आपके दो परकार के एक अलप प्राण और दूसरा होता है महा प्राण अलप प्राण कौन से होते हैं क्योंकि जब इन वैंजनों को हम बोलते हैं तो क्या होता है, आपके फेपडों से हवा जो है, कम निकलते हैं, जैसे क, ग, अहीं है, जब आप इनका उच्चारन करते हैं, तो हवा कैसी है कि कम निकल रही है, आप बोल के देख रहे हैं, वहीं अगर आप ख, तो थोड़ी, जदा देर के लिए मुझ खुलता है, घ, तो ज महा प्राण में ज्यादा बहार निकलते हैं, तो अल्प प्राण कौन-कौन से वेंजन है आपके, तो अल्प प्राण है, परतेक वर्ग का पर्थम, तृत्य पंचमवन, और आपके अंतस्त, यारा, लावा, ये सभी वर्ण क्या है, आपके अल्प प्राण, तो अब बात कर येनि जब इनिए आप बोलते हैं, इनके उच् Associates में फेफडो से हवा या फिरवायू प्राण क्योंसे वायू आधिक बाहर निकलते हैं, रिजहंते हैं, और तो महा प्राण कौन-कौन से हैं आपके, अब ये अल्प प्राण पढ़े हैं, तो अब पढ़ेंगे महा वर्ग का परतेख वर्ग का दिवित्य यानि कि सम वाले जो आपके वर्ण है वो क्या है आपके महापरान दिवित्य और चतूर्थ वर्ण ये क्या है आपके महापरान तो दिवित्य बोल के देख लेते हैं जैसे कि ख थोड़ी देर के लिए आप अपना मुझ खोलते हैं तो गहा वोलते हैं तो वहार ज्यादे हावा कम औरक से हुआ निखराम और प्राण से है आपके सह की परतेक वर्ग के दिवित्य और चतूर्थ वर्ण तीक है परतेक वर्ग के दिवित्य और चतूर्थ वर्ण और दूसरी बात चतूर्थ वर्ण हो गए आपका और दूसरी बात दोस्तों और वर्ण भी है आपके कौन-कौन से है और वर्ण है आपके श, स, ठीक है से है और ये वाला भी ये क्या है आपके महापराण चलो इनकी भी टेबल बना लेते हैं तो सबसे पहले अलपपराण लिख लेते हैं अलपपराण ठीक है अब लिखते हैं आपके महापराण महापराण अलपपराण महापराण अल्पप्राण महाप्राण तो अल्पप्राण कौन-कौन से है आपके पर्थम वन्ड तरित्य वन्ड और पंचम वन्ड यानि कि जो आपके विशम वाले वन्ड है वो आपके अल्पप्राण है और जो सम वाले है यानि के दुवित्य और चतूर्थ वो क्या है आपके महाप्राण है तो पर्थम में कौन-कौन से आते हैं गा गा अंगा खाली ठीक है और दुवित्य में खा और गा ये क्या है आपके चतूर्थ हो अब बात करते हैं चावर्ग वाले च, ज, ज, और अई महीं च, और ज, सम वाले क्या है आपके महाप्राण है त, ड, और अन, और दूसरी बात दोस्तों ये वाला वर्ण भी आपका क्या है अल्प्राण ही है और धा वाला कौन से है आपका महाप्राण ठा डा और ये वाला धा भी ता ठा डा ठा ठीक तो अब आती है ता की बारी ता दा न यानिके पर्थम स्कृत्ते और पंचमवन वहीं ठा धा ठीक है दोस्तों और प, ब, म, फ, और भ, ये क्या है आपके महाप्राण और दोस्तों अब या, र, ल, व, जो अंतस्त वर्ण है वो आपके अलप प्राण है और वहीं जो उश्म वर्ण है वो आपके क्या है ह, यानि कि ये अंतस्त है अंतस्त वर्ण और वहीं आपके उश्म वर्ण है उश्म वर्ण तो ये क्या है आपके महाप्राण तो उम्यद करती हूँ दोस्तों आपको अलप प्राण और महाप्राण अच्छे से समझा आ गए होंगे तो अब देख लेते हैं अब देखते हैं कि वायू के नाशिका से निकलने का दाओ यानि कि नाक से जो वायू निकलती है ना उनके आधार पर जो वर्ण है सोरी वेंजन है वो देखेंगे तो वायू के अब क्या देखेंगे वायू के वायू के नाशिक वायू के नाशिका से निकलने के आधार पर निकलने के आधार पर वायू के नाशिका से निकलने के आधार पर तो वायू के नाशिका से निकलने के आधार पर किस तरह के हैं? तो एक नाशिक के या फिर निरनो नाशिक वे एंजन ठीक है? एक या है आपका नाशिक है या तो आप नाशिक के वेंजन बोल देते हैं या फिर निरनु नाशिक बोल देते हैं यह मैंने आपको पीछे भी बताया लेकिन अब फिर दोबारा बता देती हूं तो जिन धवनियों के उच्चारण में, जिन धवनियों के उच्चारण में, यानि कि जब इनको बोलते हैं, जो साउंड आता है, उनमें जो हवा होती है, मुँख के साथ साथ नाक से भी भार आती है, नाशिका मार्ग, यानि कि नाक से भी बाहर आती है, नाशिका मार्ग से भी भाहर आती है, बाहर निकलती है, निकलती है क्या कहलाती है आपकी नाशिक्य धवनिया कहलाती है कौन सी नाशिक ये खीक है नाशिक्य धवनिया कहलाती है खीक है दोस्तों तो निरन नाशिक्य और दूसरी बात निरन नाशिक क्या है नाशिक की या फिर निरनु नाशिक वेंजन आता है तो इसका मतलब है कि जब जिन धवने को चरण में वायू जो है मुझ के साथ आपके नाक से भी बाहर निकलते तो नाशिक के धवने कहलाती है और निरनु नाशिक किसे कहते हैं खाली अगर निरनु नाशिक मोखिक लिखा जांता है तो उसमें क्या होता है तो नीरन नाशिक में फर्थ अगर खाली नीरन नाशिक शवर आजाता है कि यह पिर मोखिख एक वी बात है मोखिख लिए वह आप वोख से जिनके उच्वरण में नाशिका मार्ग बन्द रहता है नाशिका मार्ग यह मैंने आपको इससे पहले भी बता देगे कि वर्ग भी होते हैं और सोरी सवर भी ओते एए वेनजन भी थे तो खाली मेरा नाशी का मोकिक होते हुए शवर कहलाते हैं, ठीक है, मार्ग में नाशी का उच्चारण में नाशी का मार्ग, जी क्या लिख जाना है, सोरी, कभी कभी, बोलते हैं हम कुछ और लिखा कुछ और दाता है, तो नाशी का मार्ग, बंद रहता है, और वायू के वल, किस से बाहर निकलेगी, सिर्फ मुख से बाहर निकलती है, बाहर निकलती है, क्या कहले लगती हैं आपके नेरा नूनाशिक, सवर, नेरे नूनाशिक, या फिर मोखिक, या मोखिक, जैसे अपना आप बोल रहे है ना आप तो ये क्या है आपके निर्ण नाशिक ठीक है दोस्तों मोखिक धवनिया कही जाती है धवनिया कही जाती है कही जाती है ठीक है तो दोस्तों यहां दिखा दूआ मतलब लिख देते हैं नाशिक क्या धवनिया नाशिक्क्य धवनिया नाशिक्क्य धवनिया तो नाशिक्क्य धवनिया कौन-कौन सी है दोस्तों तो नाशिक्क्य धवनिया क्या है कि हिंदी में जो पंचमवर्ण के है न लाश्ट वाले ठीक है वही आपके क्या है नाशिक्क्य धवनिया क्योंकि वो जो सब धम बोलते हैं जैसे अ, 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 न, न, तो नाक्से जाद हवावार्णी कर रही है, तो हिंदी में पंचम वर्णी है, क्या, पंच वर्गिये सोरी, हिंदी में पंच वर्गिये, पंच वर्गिये वेंजनु, के, अन्तिम, पाँचो वेंजनु, कौन से, अ, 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 न, म, ठीक है, तो ये क्या है आपकी नाशुक, नाशुक किये, अनुश्वार मैंने बता है दिया था, अनुश्वार क्या है, जो उपर वाले बिंदिसी होती है, ठीक है, वो क्या आपके, अनुश्वार, अब रह गए आपके, आगत वेंजन, क तो आगत का मतलब क्या है जिसमें नुक्ता लगा होता है ठीक है जैसे क ख में नुक्ता लगा दिया और दोस्तों ग में नुक्ता लगा दिया जा में नुक्ता लगा दिया और फ में यह क्या है कि विदेशी भाशाओ की धवनिया यह आगत का मतलब ही किसी और उससे आई निया विदेशी भाष्णाओं की ध्यामनी ठीक है और दूसरी बात हों हिंदी में अलग जो नए वर्ड सोरी हिंदी में जो नए वेंजन बने हैं वो अलग है और वो कौन-कौन से हैं देख रहेते हैं चलो तो अब क्या देखेंगा हम हिंदी में हिंदी में नए विख्षिद वेंजन कौन-कौन से है यह बोलने के आधार पर ही उत्पन हो जाते हैं ठीक है तो जैसे कौन-कौन से है है दोस्तो जैसे आपका ये वाला यह क्या है यह आपके हिंदी से विक्षित हुए है और क्यों कौन से से डा और धा से यह वाला ठीक है और यह वाले मिलकर और यह दोनों यह इनके मतलब की दो से मिलके बिनन तो ये गुठ्छों में बोलने जाता है और इनचे किया है अलपपरान रोप में अपको पता है आपके अलपप्राणislam इसे मिलकर इनके साहते है तो यह क्या ऐनके आपके महा प्राणि रोप में खेश वर्छित कर दोना तो यहई क्या कभी-कभी अगर मतलब की सिंपल सा कोश्चन ना पूछ करके आपके ऐसे आपको ऐसे कोई सब्द लिखका दे तो क्या बताएंगे आप इसलिए मैंने ये भी आपको बता दिया और इनसे बनने वाले सब्द जैसे की कुमहार ठीक है कान है आलह ठीक है अब संयुक्त वेंजनों कभी संयुक्त वेंजन कौन-कौन से मैंने आपको बताए थे लेकिन फिर दोबारा रिपीट कर देते हैं तो संयुक्त वेंजन संयुक्त वेंजन का साध़तंतर परियुग्क का संयुक्त वेंजन थे चार थे बताया था आपको सबसे पहले वाले क्लास में यह और आपनें नहीं देख्षिय और प्लिस दोस्तों उसे जरूर्वड देख़एगा क्योंकि अगर आप एक कोई भी एक क्लास मिस कर देते हैं और उसके बाद उसका दूसरा पार्ट देखते हैं तो आपको फिर समझ नहीं आपका इसलिए कलास देखे के आप पूरी देखेगे तो संयुक्त वेंजन कौण कौन से मतलब भी सियाज पर यू दो जहां का दो आथिक जहां दो या दो से अधिक वेंजनों का सयोग रहता है दो या दो से अधिक वेंजनों का सयोग रहता है वेंजनों का सयोग यानि कि दो या दो से अधिक वेंजनों से मिलकर बने होंगे बस कहने की बात यही है तो वो कौन कौन से हैं तो अक्षा तरध्र-क्ज्य क्या है आपके सनिक्त्वेंद्जन है उद्ध्र गतो हैं तो यह कभी कभी एक्जाम में आ जाता है अक्षे की यह जरूरर याद लखना कभी आप वही बिना हलंत वाला लगा दो ठीक है और तरह किससे मिलकर बना है अगय भी आपका कैसे मिलकर बना है? जा और इस से अजय से वहीं आपका श्रय उस्सरा कैसे बना है आपका? श, और र से मिलकर करके बना हुआ तो यह समझाय को कि इन वेंजनों क्या कहते हैं वेंजन गुछ भी बोल देते हैं जो दो ए दो से दिख वेंजन से मिलकी बनाओगा तू गुछ का मतलबी दो है दो से अधिक होता है ठीक है और इनकी पहचान एक से अधिक वेंजन एक साथ आकर गुथ जाते हैं तता इन वेंजनों के मद्दे कोई शवर नहीं रहा है जिसे अब सपता है पाउरता भी मिलकर बन गया सवपन पाउर कि एक से अधिक वेंजन एक साथ आकर गुथ जाते हैं और इन वेंजनों के मद्दे कोई शवर नहीं रहता बस यहीं है कि संयुक्त वेंजन जैसे मैंने बताया आपको विख्यात लक्षिय लक्षिय अब आपको एक भी साउंड मतलब सवर का नहीं आ रहा है ठीक है अब व इन्हीं विखना राइए आना तो हमें सभी कुछ चाहिए थाकि एकजाम में हम ए धिना छोड़ पाए नहीं तो एक एक नंबर हमारे लिए बहुत कीमती होता आथ कि ईस्टा। भेन जन व्यंजन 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 द्वत्व कि दिघ्या जब समान व्यंजन यानि कि एक ही तरह कि वयंजन ये जो होगे तो जब समान वेंजन संयुक्त होते हैं समान वेंजन डबल हो जाते हैं संयुक्त होते हैं बस वही क्या आपके दिवित्व है जब संयुक्त संयुक्त सोरी जब जब समान वेंजन संयुक्त होते हैं तो वही वेंजन क्या क्या लगता है तब वे क्या कहलाते है आपके दिवित्व वेंजन तो वे क्या कहलाते है आपके वेंजन दिवित्व थीक है दोस्तों वेंजन दिवित्व वेंजन कहलाते है और वेंजन कैसे यासे की बच्चर लिख दो आप बच्च बच्चBl तो यह क्या है आपका वेंजन दिवित्व है ठीक है और वहीं अगर उथे छिपत की बात करो तो बस वही है कि जो वर्ण मुर्धा से टक्रा कर एक दम जब जीब जो है मुर्धा से टक्रा कर एक दम से निच्छ गिरती है वही जैसे ढां डां ठीक है अयोगवा समझी गए होंगे आप अनुस्वार और विसर्ग क्या है आपके अयोगवा है तो अब है दोस्तो विराम चिन क्या है अब आपके विराम चिन है तो विराम चिन पढ़ेंगे अब कैसे कैसे इनका यूज होता है तो विराम का मतलब ही क्या है आपका ठहराओ क्या है मतलब विराम का मतलब है ठहराओ यानि कि जिस तरह हम काम करते हैं और फिर रुखते हैं फिर आगे बढ़ते हैं तो वैसे हम जब लिखते हैं तो लिखने में भी हमें विराम क्या शक्ता होती है यानि कि जब हम अपना वाक्य पूरा कर देते हैं कोई भी बात पूरी कर देते हैं तो तब हम थोड़ा विराम लेते हैं और फिर दोबारा बात शुरू करते हैं तो वैसे ही क्या है विराम का अर्थ क्या है आपका विराम चिन ठीक है तो विराम का अर्थ ही क्या है विराम का अर्थ है ठहराव या रुकना क्या ठहराव या रुकना जैसे जैसे हम बोलते हैं या कोई वाक्य बोलते हैं या फिर कोई वाक्य लिखते ही है तो हमें उसे ठहराव देने के आवशक्ता होती है नहीं तो फिर सैंस नहीं बनता अच्छे से हमें समझ भी नहीं आता जब हम कोई बात बोलते हैं तो थोड़े रुक कर बोलते हैं ठीक है जैसे वह बच्चा रो रहा है अब हम चुप हो गए फिर अगर कोई दूसरा वाक्य बोलेंगे तो फिर थोड़े रुक करके बोलेंगे ठीक है तो यानि कि कहने के बात यह है कि हर वाक्य को या फिर किसी भ आपको ठैराव की ज़र्त होती है यहां जो सिरी ANY अधार पर हम क्या है रिराम चिन पड़ेंगे तो कामतव परशाद गुरु जी ने अग्रेजी से लिया मानतें किसे जी यह ली तो व से व्यपूर्ण विराम को छोड़कर शेज़ सभी इतने है आपके अंग्रेशिय संबन्द रखते हैं उनका ठीक दोस्तो तो विराम का अर्थ समझ लिया तो अब देखते हैं कि श्री स्री कामता परशाद गुरू श्रीकामते परशाद गुरु के अनुसार विराम चिनों की संख्या कितनी है बीस कभी कभी एक्जाम में भी आ जाता है कि श्रीकामते परशाद गुरु के अनुसार विराम चिनों की संख्या बताईए तो विराम चिनों की संख्या कितनी है विराम चिनों की संख्या कितनी है दोस्तों बीस है बीस है और वह बीस कौन-कौन सी है तो अब देख लेते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं किसकी दोस्तों नमबर एक पर आता है आपका अल्प विराम क्या होता है जब आप किसी वाक्ये को या किसी सब्द को बोलकर थोड़ा रुकते हैं जैसे कि अगर आपको दो या दो से अधिक या फिर तीन चार सब्द कुछ भी बात हो कोई फ्रूट के नाम ले लो जैसे कि आम हो गया आम शेव थोड़ा रुक रहे हैं विराम ले रहे हैं जब लिखेंगे आप तो ऐसे लिखेंगे तो यहां पर हम अल्फ विरा तो दूसरा कों से है आपका दोस्तो अरध्विराम क्या है आपका ऐसे वाला ये वाला क्या है आपका अर्धिविराम इसका यूज कैसे करते हैं अप दोस्तों呢 अर्द वराम कहा है कि जब आप अपनी कोई बात कहते हैं या फिर कोई भी बात कहते हैं तो एक ने थो बोल तो अपका कौन सा पूर्ण विराम जब पूरा वाक्य बोल देते हैं था Lt तो पूरा बाक्य बोल देने के बाद आपकी बात पुरी हो गई तो इसका मतलब आपने फिर विराम लिया पूर्ण विराम चिन आएगा महाँ पर फोर्थ क्या है आपका परसन सोरी प्रशन चिन अपरसन चिन यह तो आप अच्छे से समझ गए होंगे कि परसन चिन क्या होता जब भी आप किसी से कुछ पूछते हैं तो वो क्या है आपका परसन चिन फिर तो अब है आपका आश्चरिय जब आप कोई वाक्य या किसी के ऐसी बात सुनते हैं जिससे आपको थोड़ा आश्चरिय होता है तो उसके लिए आप ये विश्मियादी चिन का यूज करते हैं जैसे हाय वह मर गया जिस से दुख पर सन्यता आधी का पता चलता है विशमय दी चिन वह क्या है आपका आस्चरी है फिर है आपका कौन सा निर्दे शांक चिन कौन सा निर्दे शक चिन तो या फिर सेउयो ज़क चिन भी बोलते हैं जब किनी दो वर्ण को आपसमें जोड कर लित ते हैं या तो ये ज़ते हैं और स्वी या फिर सामासिक चिन भी तोस्ति है और अब आपका साथे आपका सक्षट क्या पेर या कोश्टक का यूज कब करते हैं जब एक सब्द के दो नाम दे देते हैं एक कुताब लिख देते हैं लेकिन दूसरा फिर उसके साथ में अगर लिखना होता है तो हम उसे कोश्टक चीन में लिख देते हैं अब बात करते हैं एट्थ आपका है अवतरन क्या अवतरन जिल्ट जब आपको ऐसा वाक्य बोल जिसमें एक किसी एक सब्द को आपको जदा अच्छे से दिखाना होता है तो उसे आप उद्धरन चिन से दिखाते हैं ठीक है इसे तो हम maximum यूज भी कर लेते हैं जैसे आपको बता दो मैं काम जैसे कोई भी सब्द बोल दू जया फिर ऐसे बोल गिए कि असपरषी शंगर्स वेंजण कौन से हैं तो जब ऐसे बोल देते हैं तो ऐस कrid uh अय यह वाला नहीं कि जब आपने कोई बात बोल दी लेकिन वह कंपलेट नहीं हुई है और भी थे तो आप 06 ए इसका बताएं तो इसे जो सिर्कामत परशाद गुरुजी नोंने विशर्ग के समक से बताया ठीक है तो विशर्ग भी बोल देते हैं आप जैसे दुख ये चिन है ठीक है अब दस्वा है आपका वीवरन चिन है कौन सा है वीवरन वीवरन चिन है जैसे किसी चीज का आपको परिभाशत देनी हो तो जैसे आपको किसी चीज का सिधानती बताना तो एक शब्द आप लिख देंगे ठीक है और उसे फिर डिफाइन करना होगा आपको परिभाशत करना होगा तो वी तब आप वीवरन चिन का यूजब करते हैं ठीक है दोस्तों है अब अलेवेंथ है आपका पून रुखती चि कि ये कौन से हैं आपके ये वाले अ किères के लगेंगे ये उपर ही ये पून रुक ती इस उचक चिन का प्रियों करते हैं जब आप किसी नहीं आपके सामने कोई बात कही है ठीक है और उस बात को फिर आप किसी और के सामने जब कहते हैं वो कहते हैं कि डारेक्ट स्पीच जो डारेक्ट इन डारेक्ट आपने टैंस भी देखे होंगे तो वो इसी के अंदर लगाते हैं न कॉमा इंवर्टिड कॉमा तो ये वही है किसी के कई हुए बात को जब आप कहते हैं तो आप जब लिखते हैं उसे तो लिख कर अगर बताएंगे तो आप फिर इसका पुर्रुक्ति सुचक चिन का परियोग करें अब बात करते हैं लागव चिन लागव चिन है यह क्या है आपका यह सुनिया आघिए जब कोई बात से दाट फिनिश होगी कोई बात क्या है अब है आपका लागव चिन हो गया आप कहें 13 कौन सा है लोप चिन लोप चिन यह जैसे आप देखते हैं कि स्थान भरिए कोई वाक्य बोल देते हैं और उसका एक शब्द आप छोड़ देते हैं तो यानि कि उसकी जगर पर आप किसका यूज करते हैं लोग चिन का ठीक है कि कैसे जैसे कि हो डैस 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 ऐसे यूज सोरी अच्छी से नहीं लिखा गया डैस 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 एसे कर लिख देते हैं या फिर कभी-कभी ऐसे भी लगा देते हैं तो पर पर आप अब बात करते हैं नंबर फोर्टीन की फोर्टीन पर है आपका पाद चिन है ये क्या है आपका ये ये वाला है जब आप देखते हैं एक शब्द बोल दिया उसके बाद दूसरा सब्द एक सब्द मतलब की जैसे कि आलफा बेटी लिख लो आप आप कोई कोश्चन बनाना चाहते हैं तो जैसे कि A लिख दिया A B C तो B को छोड़ करके आप फिर महाँ पर कौन सा B को तो आपने हाइड कर दे और सिर्फ B की जगह क्या लगा दिया आपने पाद चिन है ठेक है अब 15 थैं आपको 15 दिर्ग उच्चारण क्या दिर्ग उच्चारण चिन उसके लिए यानि कि मात्रा भी बड़े वाली होते है जैसे आपको शब्द बोले से ओम उच्चारण कैसे हो रहा बहुत जादा तो ओम को आप ऐसे लिख सकते हैं ठीक है दिर्ग उच्चारण तो वहां इसका यूज होता है अब है आद बिल्दू ये वाला चिन ठीक है ये क्या है आपका डिवाइड वाला और एक है आपका हं पद ये वाला है आपका हंच पद एक टीन था आपका टीका सूचक क्या पी का सूचक ऐसे इस इस्टार प्लस या फिर दो ये आपकी क्या है टीका सूचक ठीक है दोस्तों अब नाइम तीन है आपका कौन से तुल लेता सूचक तुल लेता सूचक कौन से है तुल लेता सूचक ये ही जब आप किसी की तुल लेता करते हैं ठीक है इसे लिखने के लिए अगर आपको दे दिया जाए और वह समाप्त होता है तो फिर आप उसके लाश्ट में ये वाले चीने लगाते हैं या फिर आपने देखा गा मैक्सिमम किताबों में भी ऐसे लगा देते हैं सबसे लाश्ट वाला जो पेज होता है जो आपकी बुक्स ह होती है जो छोटे वच्चों की बुक्स होती है मैक्सिमम उनमें ऐसे ये चिन लगा के दे दिया जाते तो यह सवाप्ति सूचर ठीक है दोस्तों तो आप आपका वर्ण माला टोपिक जो है अब कम्प्लीट हो गया है ठीक है तो दोस्तों तो यह पढ़िया आपने अल्प विराम अर्दि विराम पूर्ण विराम परसंचिन आश्चेरेचिन निर्देशक्चिन निर्देशक्चिन का मतलब क्या होता है कि जो आप किसी को जब शंक्यत देते हैं तो वह उसी के लिए आप निर्देशक्चिन का यूज करते हैं ठीक है फिर आप कोष्टक का वही कि एक मिनिंग आपको पता है एक बर्ड के जैसे दो नाम दे दिये एक नाम आपने लिखे तो जब दूसरा नाम लिखेंगे तो आप खाङ। अवतरन का मतलब क्या होती है कि जब आप किसी कत्वन को जो कत्न लख देते हैं तो वही आप उछ Means उसके बाद अपूर्णविराम् होता है बुजभ ते लाइन आया फिर रखालते है। यार की जब और कोई पुल्रखति चक्क क्या मतलब है कि किसी ने कोई बात कही और आपने उसे अपने शब्दों में दूसरे को बताया वह पुल्रूखति सुच को फुल्लागल चिन को ठीक है दोस्तों लूप्चिन का पता चले गया आपको लूप्षीन को निर्देश देते तो वहाँ पे क्या होते हैं कि आपको लोपचिन जैसे होते हैं जिनमें तोनमें लोपचिन करते हैं ठीक है यानिकि जब बात जो है उस बात की पुर्रुक्ति करनी हो ठीक है और पादचिन आपको समझ आ गया और यह सबी आपके इस परकार 20-20 जो है विराम चेन भी हो गए है तो दोस्तों उम्मीद करती हूं कि आज की जो किलास है आपको समझाई होगी अच्छे से तो मैंने अच्छे से काफी डेपली बताया है आपको इतना डेपली तो कोई पेड़ बैच में ही बताता है ठीक है लेकिन आपको फ्री में इतना मिल रहा है तो प्लीज दोस दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है आपके लिए helpful रहती है तो प्लीज दूसरे दोस्तों के साथ बीशे शेयर करें वीडियो को लाइक जरूर करो ठीक है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उम्मीद करते हूं कि आपको ये अच्छे से समझाई होगी तो बाय कहन तो आप شाल दोस्तों अच्छे लगती है तो प्लीज अपना कमेंट भी दूस कमेंट कीजिये अपना फीडबैक जरूर दी जिए प्लेज वीडियो को लाइक कीजिए कि जितने जादा हो शकता है अपने दोस्तों के साथ c.r ह favor आपना फीडबैक तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, अपनों का ख्याल रखिएगा, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाई दोस्तों.